Hi, a very very welcome you on Testbook super coaching. एक छोटा सा प्रश्न जो सभी के साथ में मन में कौंध रहा है, जुड़ रहा है कि क्या सर यहां पर दिसंबर 2024 का एग्जाम दिसंबर में ही होगा या फिर फिसल जाएगा जनवरी की तरफ। सो स्पेशली यहां पर मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि दरअसल ये क्या स्थिति हमारे पास में आती है। तो फटाफट जल्दी जल्दी सेशन को कीजिएगा लाइक, और एक्चुअली अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिएगा सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ में कर दीजिएगा इसे शेयर। अच्छा, तो मैं आपको बता देता हूं UGC net दिसंबर 2024, आज अगर मैं कहूं तो लगभग ये 4 या 5 अक्टूबर है, और अभी जिस समय मैं इस वीडियो को तैयार कर रहा हूं आप लोगों के लिए, अभी तक भी UGC net का रिजल्ट नहीं आया है। हमारा जून सेशन जो एक्चुअली री एग्जाम कंडक्ट हुआ था अगस्त में, अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया। तो ऐसे में अगर ये रिजल्ट डिले होता है तो क्या एक्चुअली दिसंबर में ही हमारे एग्जाम हो जाएगा? ये एक सबसे बड़ा प्रश्न हम सभी के साथ में खड़ा हुआ है। तो एक्चुअली इसी प्रश्न को सॉल्व करने यानी कि हल करने का प्रयास मैं आप लोगों के साथ में करना चाहूंगा। इसका एक्सपीरियंस हम ले लेते हैं कहां से, हमारे पहला वाला जो एग्जामिनेशन कंडक्ट किया था किसने, स्पेशली दरअसल ओके nta ने। अब nta की बात करते हैं तो nta की इस पर्टिकुलर बेसिकली हम पहुंचते हैं अपने एग्जामिनेशन के शेड्यूल को लेकर के। तो जून का जो शेड्यूल आया था उसमें हमने देखा था कि लगभग एक्चुअली हमारे पास में 20th of April, okay, मतलब 20 अप्रैल के समय की बात है 2024 को। इस 20 अप्रैल 2024 को इन्होंने पब्लिक नोटिस जारी किया था। ओके, क्या किया था? पब्लिक नोटिस जारी किया था, और यहीं से हमारे पास में ऑनलाइन एग्जामिनेशन के अप्लाई करने के लिए ओके दरअसल पोर्टल को ओपन कर दिया गया। तो ऑनलाइन पोर्टल अब ओपन हो चुका था कब? 20 अप्रैल को, और एग्जाम होना था हमारा 16 जून को। Okay, that is 16th of June 2024। मतलब मैं अगर कहूं तो अप्रैल, ओके नेक्स्ट मई और जून, मतलब एक्चुअली हमारे पास में 3 महीने पहले, ऑलमोस्ट बिफोर the 3 months, यानी कि अपने 3 महीने पहले आपके पास में नोटिफिकेशन आता है। तो बहुत स्वाभाविक सी बात है। अभी हमारे पास में अगर इसी पर्टिकुलर शेड्यूल को मैं आगे बढ़ाऊं और समझने की कोशिश करूं तो अभी हमारे पास में चल रहा है that is October. Okay, तो अक्टूबर में स्पेशली बात कर सकते हैं तो अक्टूबर, ओके, फिर है नवंबर और फिर है दिसंबर। अगर एग्जामिनेशन दिसंबर में कंडक्ट करना है nta को, तो दिसंबर में अगर एग्जाम कंडक्ट करना है तो 15 से 20 दिसंबर को अगर ये एग्जाम को कंडक्ट करना चाहते हैं तो बहुत साधारण सी बात है। क्या साधारण सी बात है कि 15 से 20 दिसंबर को एग्जाम कंडक्ट करने के लिए अक्टूबर में कम से कम यहां पर 15 तारीख से लेकर के 25 तारीख के बीच में ओके अक्टूबर में इनका नोटिफिकेशन आना चाहिए। बात समझ में आया? Okay, that is so simple कि अगर 15 और 20, 15 या 25 तारीख के बीच में, ओके 15 अक्टूबर से 25 अक्टूबर के बीच में अगर nta का नोटिफिकेशन आ जाता है, पब्लिक नोटिस आ जाता है, तो सब कुछ सिस्टमेटिकली चलेगा।
और इसमें क्या हो जाएगा, अब यहां पर देखेंगे कि बेसिकली सबसे पहले हमारे पास में पब्लिक नोटिस आता है। ओके, पब्लिक नोटिस आने के बाद में ओके लगभग लगभग हमारे पास में 1 मंथ यानी कि एक महीने का समय दिया जाता है फॉर the apply examination, यानी कि एग्जाम को अप्लाई करने के लिए। और फिर प्लस एक्चुअली हमेशा लगभग लगभग ऐसा ही होता है कि 10 दिन का समय आपको एक्सटेंड किया जाता है आखिरी में, क्योंकि बच्चे जो हैं वो दरअसल शुरुआत में ही अप्लाई नहीं करते हैं बल्कि थोड़ा टाइम ले लेते हैं। और इसके बाद में फिर एक्चुअली हमारे पास में लगभग ये समय निकल जाता है। इसके बाद में फिर nta की तैयारी होती है। nta की तैयारी होती है जिसमें nta ये जितने भी फॉर्म आपने अप्लाई किए हुए हैं, इन अप्लाई किए हुए फॉर्म्स का ओके दरअसल स्क्रूटनी की जाती है, छंटाई की जाती है, देखा जाता है कि कौन से सही कौन से गलत। उसके बाद में फिर एक्चुअली यहाँ पर जितने नंबर ऑफ एप्लीकेशंस आए हैं, कितने कैंडिडेट ने अप्लाई किया है, उस हिसाब से पूरे इंडिया में सेंटर को डिसाइड करना है कितने सेंटर की रिक्वायरमेंट होगी। और उसके बाद में फिर उन पर्टिकुलर सेंटर्स के अलॉटमेंट्स और उसके अरेंजमेंट्स को देखना। ओके, अरेंजमेंट्स को देखने के बाद में फिर एक्चुअली हमारे पास में नेक्स्ट होता है एडमिट कार्ड को देना, और एडमिट कार्ड देने के बाद में एक्चुअली आप लोगों के लिए एग्जाम को कंडक्ट कराना, सिटी इंटीमेशन को देखना, ओके, ये सारी चीजें होती हैं जिसके लिए लगभग एक महीने का समय और यहाँ पर ले लिया जाता है। तो that is the particular, यानी कि 2 महीने का जो समय है वो तो जनरली निकलता ही निकलता है। तो ऐसे में कहा जाए तो मैं साफ साफ कहूं कि अभी भी ओके पूरी 100% पॉसिबिलिटी है, संभावनाएं है exam will conduct in December. Okay, ये तब तक संभावना बनी है जब तक यहां पर 25 अक्टूबर का दिनांक पार नहीं हो जाता। अगर 25 अक्टूबर पार हो गया, इसके बाद में मान के चलिएगा कि आपका एग्जाम जनवरी में शिफ्ट हो गया, वरना 25 अक्टूबर से पहले पहले ओके पूरी संभावना है कि दिसंबर की होने वाली है आपकी शानदार एग्जामिनेशन। तो बिना देरी किए फटाफट अब की बार करना है jrf पार, तो ज्वाइन कीजिएगा मेरे साथ में, that is Testbook super coaching के क्लासेस को, क्योंकि बहुत कम समय बाकी है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि टेस्टबुक सुपर कोचिंग का यह शानदार ओके प्लेटफॉर्म आप लोगों को बेहतरीन तैयारी प्रोवाइड करेगा। ओके, दरअसल अभी से तैयारी आपको चालू करना बहुत जरूरी है, और यह तैयारी इसलिए अभी से जारी करना जरूरी है क्योंकि अगर आप अभी शुरुआत नहीं करोगे तो आप डिले कर दोगे। अभी भी हमारे पास में कुल मिलाकर के 3 महीने का समय है। इन 3 महीनों में टेस्टबुक सुपर कोचिंग आप लोगों के लिए बहुत धमाकेदार चीजें इंक्लूड करता है। नंबर 1, सबसे पहली बात, रेगुलर पेड यहाँ पर क्लासेस जो है वो आपके साथ में जुड़ी हुई हैं। रेगुलर पेड क्लासेस तो है ही सही, प्लस एक्चुअली आपके साथ में अवेलेबल है यहां पर ओके एक शानदार ओके जबरदस्त तरीके का बूस्टर सेशंस। ये बूस्टर सेशन जिसमें एक्चुअली आपको 3 महीने के अंदर इतने धमाकेदार ऐसे पर्टिकुलर क्वेश्चंस और डाउट सेशन सारा सब कुछ लेकर के आता है जिसमें आपकी तैयारी हो जाती है बिल्कुल jrf वाली। ओके, और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि पीएचडी के एडमिशन टॉप यूनिवर्सिटीज में अगर आपको चाहिए तो उसके लिए भी स्पेशल मेंटरशिप आपको प्रोवाइड की जा रही है। और सोने पे सुहागा, जिस समय ये वीडियो मैं चला रहा हूं इस समय एक्चुअली आपके पास में सफलता का शुभारंभ सिर्फ 2 दिन का ये शानदार ऑफर आपके पास में है। तो जल्दी कीजिएगा, बिना देरी किए इस सफलता के शुभारंभ के अंतर्गत इस ऑफर को ज्वाइन कीजिएगा और मेरे नाम का कूपन कोड यूज करेंगे आशीष, तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा डिस्काउंट। तो देर मत करो, फटाफट ज्वाइन करो और आज इसी समय जुड़ जाओ मेरे साथ में यहां इस पर्टिकुलर बैच के साथ में।
That's good, so great, बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, आप लोगों का टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करके, जहां पर आपके साथ में सारी इंपॉर्टेंट फ्री लिंक्स और बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ हमेशा शेयर करता रहता हूं। That's good, thank you so much all. Okay, channel को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा इस इंफॉर्मेशन को। तब तक के लिए मेरी आप लोगों से धन्यवाद। ओके, और ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहेगा मेरे साथ में। और इसके अलावा मेरी क्लासेस सुबह 8 बजे मंडे टू फ्राइडे यूट्यूब के इसी पर्टिकुलर चैनल पर और रात को 9 बजे टेस्टबुक सुपर कोचिंग के ऐप पर फ्री क्लासेस हैं, आ जाओ। <laughs> ओके, मजा आती है। Take care, bye.